हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Bihar Ssc के बारे में। Bihar Ssc में डॉक्यूमेंट अपलोड को लेकर कैंडिडेट बहुत ज़्यादा परेशान थे और बहुत सारे कैंडिडेट से जो Bihar Ssc का डॉक्यूमेंट अपलोड करने में कोई ना कोई गलती हो गई थी। तो वैसे कैंडिडेट बोल रहे थे कि अब क्या होगा, उनका डॉक्यूमेंट को सुधार करने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो Bihar Ssc ने उनकी समस्या का समाधान ढूंढ लिया है और उनको नई तिथि दे दी है डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के लिए, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट से ऐसा मिस्टेक हुआ था और जो कैंडिडेट बार बार पटना Bssc के ऑफिस जा रहे थे, अपनी समस्या को रख रहे थे, तो उनकी समस्या को समझा गया, परेशानी को समझा गया और नई तिथि जारी की गई डॉक्यूमेंट को री अपलोड करने के लिए। लेकिन ये आखिरी मौका है और जो आपकी 18 फरवरी लास्ट डेट थी उसको बढ़ा के 18 मार्च तक एक्सटेंड कर दी गई है कि आप डॉक्यूमेंट जो है री अपलोड कर सकते हैं 18 मार्च तक। तो आपको डॉक्यूमेंट इस बार कैसे अपलोड करना है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आए। तो चलिए सबसे पहले आपको नीचे चले जाना है। तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको जो भी आपका आईडी है, रजिस्ट्रेशन आईडी, पासवर्ड डाल के लॉगिन कीजिएगा। तो आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया होगा तो यहाँ पे देखिए आपको शो कर रहा होगा पहले प्रिंट अपडेटेड एप्लीकेशन फॉर्म, जो यहाँ पे 2 नंबर पे आपको ब्लू लाइनिंग में दिख रहा है। उसके ऊपर देखिए सबसे ऊपर में वन टाइम री अपलोड सर्टिफिकेट, तो ये ऑप्शन पहले नहीं आ रहा था, अब दे दिया गया है। तो जिन कैंडिडेट्स को भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो उनको जो है यहाँ पे क्लिक कर देना है। जिनके डॉक्यूमेंट में कोई गलती हुई है उन्हीं को करना है। और यहाँ पे देखिए ऐसा करने के बाद यहाँ पे जो है ऑप्शन आ जाएगा डॉक्यूमेंट को re upload certificate, re upload PDF certificate option यहाँ पे आगे। अगर इसको ओके कर देते हैं तो पहले जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया वो रिसेट हो जाएगा। अब फिर से जो है वहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा डॉक्यूमेंट को अपलोड करने का। तो यहाँ पे जिन भी कैंडिडेट्स को करना है अपलोड वही सिर्फ ओके करेंगे। जिन्होंने पहले कर दिया है अपलोड सही सही तो उनको नहीं करना है, क्योंकि जैसे ही ओके करेंगे उनका सारा डाटा जो इरेज हो जाएगा और फिर से उनको डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ जाएगा। तो अगर आपने सही सही कर दिया तो आपको यहाँ पे ओके नहीं करना है। तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ डॉक्यूमेंट जो अपलोड किस प्रकार से करना है। तो वहाँ पे जैसे ही मैंने ओके किया तो मैंने डॉक्यूमेंट पहले अपलोड कर दिया था और सही से अपलोड हो गया था मेरा। यहाँ पे देखिए स्टेप थर्ड मेरा फिर से खुल गया है, लेकिन स्टेप वन स्टेप टू नहीं खुला है। मतलब जो है मैं सिर्फ डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड कर सकता हूँ। तो चलिए आपको बताता हूँ डॉक्यूमेंट को कैसे अपलोड करना है। मैं थर्ड स्टेप पे क्लिक कर दिया हूँ और यहाँ पे अब जो है डॉक्यूमेंट मुझे एक एक करके सेलेक्ट करना है। तो डॉक्यूमेंट को अपलोड करने से पहले यहाँ पे जो भी लिखा हुआ है देखिए रेड लाइन में सबसे नीचे पहले इसको देख लेना है ध्यान से। ध्यान दें, अंतिम सबमिट से पहले कृपया सभी अपलोड किए गए पीडीएफ प्रमाण पत्र देखें। यदि कोई पीडीएफ प्रमाण पत्र प्रदर्शित या डाउनलोड नहीं हो रहा है तो सभी पीडीएफ प्रमाण पत्र को दोबारा अपलोड करें और दोबारा जांचें। मतलब डॉक्यूमेंट को यहाँ से जब चूज फाइल करते हैं, अपलोड करते हैं, तो आपको सबको वेरीफाई करना है। अगर कोई भी डॉक्यूमेंट एरर शो करता है या शो नहीं कर रहा है या गलत अपलोड हो गया है तो आपको दोबारा से अपलोड करना है। तो मैं चलिए एक एक करके सबको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मेरा पीडीएफ सारा बना हुआ है। सबसे ऊपर में देखिए टेंथ का मार्कशीट है, तो मैं टेंथ के मार्कशीट को जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से।
टेंथ का मार्कशीट मैंने सेलेक्ट कर लिया। इसी तरह से मैं एक एक करके सारे डॉक्यूमेंट को जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। दूसरे नंबर पर टेंथ का सर्टिफिकेट है, तो, तो यहाँ देखिए टेंथ का सर्टिफिकेट मेरा फाइल बना हुआ है। तो एक एक करके मैं सबको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये देखिए मैंने रीनेम करके सारे फाइल का नाम लिख दिया था, tenth marksheet, tenth certificate, twelve marksheet, twelve certificate, Aadhaar card, residence certificate, E W S, computer certificate. अब मुझे यहाँ पे जो है सबमिट पे क्लिक कर देना है, तो मैं सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए मेरा जो है अपलोड हो चुका है और यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, ध्यान दें अंतिम सबमिट से पहले कृपया सभी अपलोड किए गए पीडीएफ प्रमाण पत्र देखें। यदि कोई पीडीएफ प्रमाण पत्र प्रदर्शित या डाउनलोड नहीं हो रहा है तो सभी पीडीएफ प्रमाण पत्र को दोबारा अपलोड करें और जांचें। मतलब मैंने अपलोड तो कर दिया, लेकिन यहाँ से दोबारा इसको जांच करने के लिए बोला जा रहा है। जब मैं यहाँ पे click here to view document पे क्लिक करूँगा तो मेरा ये जो, जो डॉक्यूमेंट है ये शो करेगा। तो मैं एक एक करके सबको जो है चेक कर लेता हूँ। ये टेंथ का देखिए मार्कशीट है मेरा, सही से अपलोड है। बैक आ जाता हूँ, फिर मेरे टेंथ का सर्टिफिकेट है, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, डाउनलोड कर लेता हूँ। ये मेरे टेंथ का सर्टिफिकेट ये भी सही से अपलोड हो गया है मेरा। अब मैं एक एक करके इसी तरह सबको चेक कर लेता हूँ। तो मैंने हर एक डॉक्यूमेंट को सही सही जांच कर लिया और मेरा डॉक्यूमेंट सही सही जो है सब अपलोड हो चुका है। अब मैं बस इसको अब सबमिट कर दूंगा। तो ऐसे ही आपको भी करना है। और अगर कोई भी गलती हो गई, आपने देख लिया यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपका कोई भी एरर शो कर रहा है या फिर डॉक्यूमेंट आपका गलत अपलोड हो गया है, टेंथ की जगह ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का जगह टेंथ, या कोई भी डॉक्यूमेंट गलत गलती से अपलोड हो गया है, तो आपको यहाँ पे फिर से री अपलोड पे क्लिक कर देना है। री अपलोड पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो फिर आप जो है पिछले पेज पे आ जाइएगा, वहाँ से फिर से आपको जो है सारा फाइल चूज़ करने का ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन मेरा सारा डॉक्यूमेंट जो यहाँ पे सही है तो मैं यहाँ पे कैप्चा पे क्लिक करके इसको जो है फाइनल सबमिट कर दूंगा। तो इसको जो मैं फाइनल सबमिट कर देता हूँ। तो ये देखिए मेरा फाइनल सबमिट हो चुका है। अब नीचे जाके अपना जो है एप्लीकेशन प्रीव्यू कर लेते हैं और सारा डॉक्यूमेंट को एक बार फिर से वेरीफाई कर लेते हैं कि मेरा डॉक्यूमेंट जो है सही से अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है, या कोई डॉक्यूमेंट कहीं एरर तो शो नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले आपको यहाँ से नीचे चले जाना है। यहाँ पे देखिए प्रिंट अपडेटेड एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन है सबसे ऊपर, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ देखिए सबसे नीचे जो है click here to preview document का ऑप्शन है, तो यहाँ से जो है सारे डॉक्यूमेंट को एक एक करके व्यू कर लेना है। तो सबसे ऊपर जैसे टेंथ का मार्कशीट है तो मैं यहाँ से चेक कर लेता हूँ। ये मेरे टेंथ का मार्कशीट है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है टेंथ का मेरा मार्कशीट है। मैं एक एक करके सारे डॉक्यूमेंट को जो है वेरीफाई कर लेता हूँ। तो मैंने सारे डॉक्यूमेंट को जो है एक एक करके चेक कर लिया, मेरा सारा डॉक्यूमेंट सही सही अपलोड है, कोई भी गलती नहीं है। तो आपको भी इसी प्रकार से जो है सारा डॉक्यूमेंट को वेरीफाई कर लेना है, कहीं डॉक्यूमेंट आपका कोई एरर तो शो नहीं हो रहा है। तो आपको शायद समझ में आ गया होगा कि डॉक्यूमेंट को जो है कैसे अपलोड करना है, किस प्रकार से करना है। अठारह मार्च इसकी आखिरी डेट है, लेकिन इस बार जो आप लोग अपलोड कीजिएगा डॉक्यूमेंट को सही तरीके से कीजिएगा, क्योंकि इस बार अगर कोई गलती हो जाती है आपसे तो दोबारा अपलोड का मौका नहीं दिया जाएगा। तो आप लोग अच्छे से वीडियो देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, उसके बाद ही जो है आप करेक्शन कीजिएगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है अठारह एक दो हज़ार चौबीस ओपनिंग डेट थी इसकी जो है एडिट करने की, और जो अठारह मार्च तक इसको बढ़ा दी गई है कि आप लोग डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। और जिस कैंडिडेट से भी पर्सनल डिटेल्स में या एजुकेशन डिटेल्स में कोई भी गलती हो गई है तो वो ऐसी गलती नहीं है जिसकी वजह से एप्लीकेशन को जो है रिजेक्ट किया जाए, तो उनको घबराना नहीं है, उनका एडमिट कार्ड आएगा और जो भी छोटी मोटी गलती हुई उसका सुधार जो है बाद में भी हो जाएगा, लेकिन डॉक्यूमेंट को सही सही अपलोड करना है आप लोगों को। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो भी कैंडिडेट्स Bihar Ssc के डॉक्यूमेंट अपलोड को लेकर परेशान हैं उनकी समस्या का समाधान हो जाए। और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।